एयर डेक्कन बंद हो गई, किंगफिशर एयरलाइंस बंद हो गई, एयर सहारा भी नहीं रहा, जेट एयरवेज बैंकरप्ट हो गई। अभी तक उसके प्लेन्स हैंगर में पड़े हुए हैं। जेकेसी ने उसको खरीदा लेकिन अभी तक स्टार्ट नहीं कर पाए हैं। इतने सारे एयरलाइंस आए और फिर बंद होते चले गए। अभी इंडिया में कौन-कौन से एयरलाइंस बचे हैं? गो एयर तो बैंकरप्ट होने के कगार पे है, Air India, IndiGo, SpiceJet, Akasa Air, इसमें से आकाश एयर तो एक साल पहले ही लॉन्च हुआ है और स्पाइस जेट की हालत भी कुछ खास नहीं है। पिछले पाँच साल के स्पाइस जेट की रिपोर्ट देखें तो वो लॉसेस में है। इंडिया में अभी क्या हो रहा है? अभी बस सात परसेंट ही लोग फ्लाइट से ट्रेवल कर रहे हैं और ये एक्सपेक्टेड है कि अभी कुछ साल तक एनुअल ग्रोथ करीब पंद्रह से बीस परसेंट रहेगा। नए नए एयरपोर्ट्स बन रहे हैं, जो पुराने हैं उसको मॉडर्नाइज किया जा रहा है और एक्सपेंशन भी हो रहा है। मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन की रिपोर्ट कहती है कि करीब 60 मिलियन पैसेंजर ने 2021 में ट्रैवल किया था, जो कि बढ़कर 95 मिलियन 2022 में हो गए। गुड्स ट्रांसपोर्ट भी 40 परसेंट से बढ़ गए एक साल में। नंबर ऑफ एयरपोर्ट्स भी 2025 तक करीब 140 से बढ़कर 220 के होने के चांसेस हैं और पॉपुलेशन में तो हम टॉप पर हैं ही। इंडिया में लोगों के पास डिस्पोजेबल इनकम तो बढ़ ही रही है। एक और बात यह है कि बहुत सारे सेक्टर में टू एसी या फिर राजधानी के मिनिमम फेयर के आसपास ही फ्लाइट की टिकट है, तो सर्टेनली लोग ट्रेन से माइग्रेट हो रहे हैं। अब इतनी फास्ट ग्रोथ, इतना ज़्यादा पॉपुलेशन, तो कौन नहीं इस सेक्टर में इन्वेस्ट करना चाहेगा? इसलिए नए नए एयरलाइंस इंडिया में आते जा रहे हैं। लेकिन एयरलाइंस पैसे कैसे कमाते हैं? मेनली तीन सोर्सेस हैं। पहला टिकट सेल्स। जितने ज़्यादा टिकट बिकेंगे, जितना ज़्यादा प्राइस में, उतना ज़्यादा रेवेन्यू कमाएँगे। अगर हम टोटल टिकट सेल्स को नंबर ऑफ पैसेंजर ट्रैवल से डिवाइड कर दें तो करीब चौवालीस सौ रुपये पर पैसेंजर इंडिगो ने 2022 में कमाया। अगर अहमदाबाद टू मुंबई और दिल्ली टू अहमदाबाद सेगमेंट को देखें तो वहाँ पे यूजुअली टिकट की प्राइस चवालीस से कम ही रहती है, अगर एक महीने पहले टिकट लिया हो तो। अगर दो या तीन दिन पहले ही टिकट ली जाए तो छः हज़ार या आठ हज़ार या फिर कुछ भी प्राइसेस हो सकते हैं। दूसरा है कार्गो। ई कॉमर्स का रैपिड ग्रोथ इंडिया में देखा गया है। मेट्रो में तो लोग ऑनलाइन परचेज करते ही हैं, टीयर टू और टीयर थ्री सिटीज़ में भी लोग ऑनलाइन परचेज ज़्यादा करने लगे हैं, तो गुड्स फ्लाइट के थ्रू ट्रांसपोर्ट भी ज़्यादा होने लगे हैं। ई कॉमर्स सेल्स बढ़ने के कारण ये एयरलाइंस के लिए एक इंपॉर्टेंट मीडियम ऑफ अर्निंग बन गया है। और भी अर्निंग्स के तरीके हैं, जैसे कि ticket modification charges, cancellation charges, in flight sales, special service request, जैसे कि विंडो सीट के लिए पैसे अलग लग रहे, आगे वाली सीट के लिए ज़्यादा पैसे लग रहे, फूड और बेवरेज, इन सबसे भी रेवेन्यू कंपनी जनरेट करती है। कंपनी हर तरीके की कोशिश करती है कि इस रेवेन्यू मीडियम को बढ़ाने के लिए। अगर कॉस्ट की बात करें तो फ्यूल एक्सपेंसेस सबसे बड़ा कॉस्ट है किसी कंपनी का। एयरक्राफ्ट में एविएशन टरबाइन फ्यूल डलता है।
क्रूड ऑयल का कॉस्ट बढ़ा, एटीएफ भी बढ़ गया। इंडिया 80 परसेंट से ज़्यादा क्रूड ऑयल इंपोर्ट करती है, तो इसके प्राइस को अपनी मर्जी के हिसाब से रेगुलेट भी नहीं किया जा सकता। जैसे कि पेट्रोल में सरकार बहुत सारे टैक्सेस लेती है, वैसे ही इसमें भी बहुत सारे टैक्सेस लेती है। आपने देखा होगा एक गाड़ी रहती है जो कि फ्लाइट को टो करती है। बेसिकली टैक्सी बॉट से एयरलाइन अपने कॉस्ट बचाती है। एयर इंडिया ने करीब पंद्रह हजार टन जेट फ्यूल बचा लिए तीन साल में। ये बहुत बड़ी कॉस्ट सेविंग है। दूसरा है ऑनरशिप कॉस्ट। एयरलाइन कुछ एयरक्राफ्ट खरीदती है तो कुछ को लीज पे लेती है, उसका रेंटल लगता है। दूसरा यह है कि यूजुअली एयरलाइंस एयरक्राफ्ट किसी और से लेती है और इंजन किसी और से, तो इंजन का भी रेंटल लगता है। इंजन है, एयरक्राफ्ट है तो उसका मेंटेनेंस भी होगा, उसका कॉस्ट भी आता है और डेप्रिसिएशन कॉस्ट तो रहता ही है। तीसरा है एम्प्लॉय कॉस्ट। अब बिजनेस चलाना है तो एम्प्लॉय तो रखना ही होगा, रोबोट से तो काम नहीं हो पाएगा। मे बी फ्यूचर में रोबोट एयरपोर्ट स्टाफ के खर्च को कम कर सके, लेकिन अभी एम्प्लॉय कॉस्ट भी एक मेजर एक्सपेंसेस है कंपनी के लिए। एक और कॉस्ट है फॉरेन एक्सचेंज का। रुपी डेप्रिसिएट हुआ तो लॉस बढ़ेगा, एप्रिसिएट हुआ तो इसमें गेन आएगा। एक्चुअल में जो भी एयरक्राफ्ट या इंजन का रेंटल होता है वो मोस्टली फॉरेन करेंसी में होता है। अगर करेंसी फ्लक्चुएशन हुआ तो प्रॉफिटेबिलिटी पे इम्पैक्ट आता है। अगर प्रॉफिट चाहिए तो क्या करना है? Profit is equal to revenue minus cost. या तो रेवेन्यू बढ़ाए या फिर कॉस्ट को कम करे या फिर दोनों काम करे। हर कंपनी कुछ ना कुछ स्टेप्स लेते रहती है दोनों चीज़ें करने के लिए। लेकिन अगर कॉस्ट बढ़ते जा रहा है और रेवेन्यू घटते जा रहा है, मतलब कि लॉसेस हो रहे हैं, तो कोई भी कंपनी कुछ साल तक उन लॉसेस को फंड कर पाएगी, चाहे प्रमोटर फंड करे या फिर इन्वेस्टर्स। लेकिन जब फंडिंग के सोर्सेस खत्म हो जाते हैं तो कंपनी के पास और कोई ऑप्शन नहीं बचता, उनको bankruptcy फाइल करनी पड़ती है। अब गो एयर का केस देखते हैं। दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एविएशन मार्केट इंडिया है और हो सकता है कुछ साल में सबसे बड़ी एविएशन मार्केट भी बन जाए। एक साल पहले ही GoFirst या गो एयर कह लें अपनी आईपीओ लाने वाली थी और अब वो bankruptcy फाइल कर रहे हैं। गो एयर को ओन कौन करता है? वाडिया ग्रुप। वाडिया ग्रुप में कौन कौन से पॉपुलर कंपनी है? Britannia, Bombay Dyeing, Bombay Burmah Trading, National Peroxide. अगर इन चारों की प्रॉफिटेबिलिटी चेक करें तो ये करीब 1300 करोड़ था दो साल पहले। गो एयर का लॉस 1800 करोड़। इन चारों कंपनी के प्रॉफिट से भी ज़्यादा गो एयर का लॉस है। इससे ये हुआ कि पूरे ग्रुप का ही लॉस 500 करोड़ का हो गया। और कल्प्रिट कौन है? गो एयर। गो एयर के कारण पूरे ग्रुप की हालत खराब हो रही थी और पिछले साल बॉम्बे डाइंग और बुमराह ट्रेडिंग भी लॉसेस में आ गई। अब गो एयर की गाड़ी को चलाना सर्टेनली मुश्किल हो गया। दूसरी बात यह है कि गो एयर की 50 में से 25 एयरक्राफ्ट के इंजन खराब हैं। प्रैट एंड व्हिटनी के उसमें इंजन लगे हुए हैं। सिर्फ गो एयर के नहीं बल्कि इंडिगो, टर्किश एयरलाइन और एयर बाल्टिक के भी कुछ प्लेन्स के इंजन खराब हैं। इसके कारण उनके भी एयरक्राफ्ट यार्ड में पड़े हुए हैं। 25 एयरक्राफ्ट गो एयर के ग्राउंडेड हैं और इंडिगो के भी 40 एयरक्राफ्ट ग्राउंडेड हैं, लेकिन इंडिगो के पास 300 एयरक्राफ्ट हैं और गो एयर के पास पचास। तो इससे इंडिगो को ज़्यादा फर्क तो नहीं पड़ा, लेकिन गो एयर की पचास परसेंट फ्लाइट उड़ ही नहीं पाई, तो सर्टेनली उसको प्रॉब्लम आनी ही थी। एयरलाइन इंडस्ट्री में एक और फैक्टर है, प्रीडेटरी प्राइसिंग। हर कंपनी अपनी ग्रोथ देखती है, हर कंपनी चाहती है कि सबसे ज़्यादा प्रॉफिट वो कमाए, इसके लिए वो कुछ भी करती है। अगर हम इंडिया की एयरलाइन इंडस्ट्री को देखें तो maximum airlines low cost carrier है। मतलब ये है कि गो एयर, इंडिगो, स्पाइसजेट हर कोई इकोनॉमिकल टिकट बेचते हैं। जब सस्ते में टिकट बेच रहे हैं तो कोई यूनिकनेस इनमें नहीं होती है। लोगों को आज गो एयर में टिकट सस्ता लगा तो गो एयर से टिकट बुक कर लिया, कल इंडिगो में सस्ता लगा तो उसमें बुक कर लिया। टाइमिंग थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी रहे तो कस्टमर्स काम चला लेते हैं। तो बेसिकली कस्टमर लॉयल्टी नहीं बन पाता है। इंडिगो के पास 50 परसेंट से ज़्यादा मार्केट है, लेकिन कस्टमर लॉयल्टी बहुत कम है। इंडिगो ने भी कोशिश की है ये दिखाने की वो ऑन टाइम परफॉर्मेंस दे रहे, इससे कुछ यूनिकनेस बनाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन बहुत बार वो इसमें फेल हो गए। ऑल्दो एयर विस्तारा जो कि 2015 में इंडिया में लॉन्च हुई थी, उसने बहुत तेज़ी से मार्केट गेन किया है, कस्टमर लॉयल्टी पर ज़्यादा फोकस किया है। अभी इंडिया में बस दो ही फुल सर्विस एयरलाइंस हैं, एयर विस्तारा और दूसरा है एयर इंडिया। फुल सर्विस का मतलब है कि इन फ्लाइट मील्स और बेवरेजेस वो दे रहे हैं। एयर विस्तारा ने फ्रीक्वेंट फ्लायर प्रोग्राम लॉन्च किया था, इससे कस्टमर का एंगेजमेंट एयर विस्तारा के साथ बना रहा। अगर हम कस्टमर्स को देखें तो बेसिकली दो टाइप के कस्टमर्स होते हैं, एक जो कि सस्ते टिकट के पीछे भागते हैं तो दूसरा बेटर सर्विस और बेटर एक्सपीरियंस के लिए। पहले टाइप का कस्टमर से लॉयल्टी बनाना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन इस टाइप का कस्टमर्स के नंबर्स ज़्यादा हैं। दूसरे टाइप के कस्टमर्स के नंबर कम हैं, लेकिन उनके साथ लॉयल्टी बनाया जा सकता है। और ये भी है कि इंडिया में दोनों टाइप के कस्टमर्स बहुत तेज़ी से ग्रो हो रहे हैं। जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं, लैम्बोर्गिनी। लैम्बोर्गिनी ने 100 कार्स की सेल्स का इस साल टारगेट किया था, लेकिन दो महीने में उनका टारगेट पूरा हो गया। प्रीमियम मोबाइल्स का मार्केट इंडिया में बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। इससे ये पता चलता है कि प्रीमियम प्रोडक्ट्स के पीछे जाने वाले कस्टमर्स के नंबर्स इंडिया में बढ़ते जा रहे हैं। तो फुल सर्विस एयरलाइन या फिर ये कह सकते हैं कि जो एयरलाइंस बेटर सर्विसेज देगी उसके लिए कस्टमर्स इंडियन मार्केट में बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं। अब आते हैं प्रीडेटरी प्राइसिंग पे। प्रीडेटरी प्राइसिंग का मतलब हुआ जैसे कि एक दुकान सौ रुपए की दाल बेच रहा है और उसके बगल वाला दुकान नब्बे रुपए की दाल बेच रहा है, दोनों दाल सेम है, उसमें किसी भी तरह का कोई अंतर नहीं है। इससे ये होगा कि पहले दुकान का माल नहीं बिकेगा और पड़ा पड़ा सड़ जाएगा और दूसरा पैसे कमाते जाएगा। एयरलाइन इंडस्ट्री में भी ऐसा ही हो रहा है। बेसिकली दो फ्लाइट हैं, दोनों दिल्ली से मुंबई जा रही हैं, एक साढ़े आठ बजे है, दूसरी नौ बजे। एक का फेयर चार हज़ार है तो दूसरे का साढ़े चार हज़ार। तो ये देखकर दूसरे वाले ने अपना फेयर साढ़े तीन हज़ार कर दिया और फ्लाइट भर गई और पहले वाले की फ्लाइट कम भरी। ये है प्रीडेटरी प्राइसिंग, ये बहुत कॉमन प्रैक्टिस है। और ये भी है कि प्रीडेटरी प्राइसिंग इकोनॉमिकल कस्टमर्स को ज़्यादा इम्पैक्ट करेगा, प्रीमियम कस्टमर्स को रेयरली इससे फर्क पड़ेगा, इसलिए इससे लो कॉस्ट कैरियर्स में ज़्यादा इम्पैक्ट देखा जा सकता है। गो एयर, इंडिगो, स्पाइसजेट हर एयरलाइंस predatory pricing को यूज करती है। ये आज से चले नहीं आ रहा, ये पहले भी होता था। एक और बात ये भी है कि टर्न अराउंड टाइम, जैसे कि आप फ्लाइट में जब बैठते हो तो आपने देखा होगा क्रू मेंबर्स बीच में दो बार पॉलीथीन लेकर आते हैं और हर किसी से पूछते हैं अगर कोई कूड़ा हो तो दे दें। बेसिकली वो पहले से प्लेन को अगली उड़ान के लिए तैयार करने लगते हैं। टर्न अराउंड टाइम का मतलब वो लैंडिंग और अगली उड़ान के बीच का समय, इसको हर एयरलाइंस मिनिमाइज करने की कोशिश करती है। एयरलाइन इंडस्ट्री में एक टर्मिनोलॉजी है, पैसे तभी बनेंगे जब प्लेन्स हवा में रहेगी। ऐसा क्यों है? प्रॉफिट के लिए रेवेन्यू का कॉस्ट से ज़्यादा होना जरूरी है। जब फ्लाइट ज़मीन पे है तो उसका रेवेन्यू जीरो हो गया और cost, leasing cost, airport fees और डेप्रिसिएशन और भी बहुत सारे कॉस्ट लगते रहते हैं, तो वो ओवरऑल प्रॉफिटेबिलिटी को नेगेटिवली इम्पैक्ट करेगा। तो हर एयरलाइंस टर्न अराउंड टाइम को कम करने में लगी रहती है। बेसिकली ये हुआ कि मिनिमम फ्लाइट से मैक्सिमम यूसेज। जब फ्लाइट खराब हो गई तो टर्न अराउंड टाइम बहुत ज़्यादा हो जाएगा, इससे लॉसेस बढ़ने लगेंगे। बेसिकली इंडियन एयरलाइन इंडस्ट्री का फ्यूचर ब्राइट है। एयरलाइंस अभी भी ढूंढ रही है नए नए मीडियम्स रेवेन्यू बढ़ाने के और कॉस्ट घटाने के, और हमेशा से उसमें लगे रहेंगे। अभी भी बहुत सारे रेवेन्यू जनरेशन के सोर्सेस हैं जो कि एयरलाइंस यूटिलाइज कर सकती हैं। जैसे कि बहुत सारे फैमिली इन्फेंट को कैरी करती है तो उनको बच्चों को फीड करने के लिए मिल्क चाहिए जो कि इजीली अवेलेबल नहीं होता, ना एयरपोर्ट पे ना फ्लाइट पे। उनको यूजुअली इसको कैरी करना पड़ता है, तो वो family hot milk pre book कर सकती है, या तो वो मिल्क फ्लाइट में ले लें या फिर एयरपोर्ट के अंदर, डिपेंडिंग ऑन सिचुएशंस। चांसेस ज़्यादा रहते हैं कि पेरेंट्स अपने बच्चों के लिए दस रुपए की दूध के लिए सौ रुपए देने के लिए तैयार हो जाएंगे। ये तो बच्चों के फूड से रिलेटेड एक केस हुआ, लेकिन और भी स्पेसिफिक यूज केसेस हैं जिससे एयरलाइंस अपने रेवेन्यू को बढ़ा सकती है और कॉस्ट घटाने के लिए भी बहुत सारे तरीके हैं। इवेंचुअली प्रॉफिटेबिलिटी एयरलाइंस सेगमेंट में कुछ साल में दिखने के चांसेस ज़्यादा है।